Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम अपोथ सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, एक martial artist बोलता है कि इसके पास हमारे क्लैंसमैन का ब्लड है। क्या ये किसी का सन है जो कि मतलब वेस्टलैंड में छोड़ गया था अपने बच्चे को? चलो सेकंड ग्रेड ब्लड कुछ ज्यादा ही ऑर्डिनरी होता है, अच्छी बात है इसके लिए अब ये पूरी लाइफ बोन टावर में रह सकता है। तो एपिसोड नंबर 496 की स्टार्टिंग होती है। ग्रैंड एल्डर बोलती है कॉन्ग्रेचुलेशन, तुम्हारे पास हमारी रेस का ब्लड है, पर ये बुरी बात है कि तुम्हारा ग्रेड कुछ ज्यादा कम है। वो जो क्रिस्टल होता है उस पर क्रैक पड़ जाता है। एक martial artist बोलता है कैसी साउंड थी? दूसरा बोलता है ये तो जेड की आवाज थी, क्या क्रैक्स फॉर्म हो रहे हैं इस पे? वो जेड होता है वो पूरी तरह से टूट जाता है और ऐसे ही मतलब पीसेस हो जाते हैं उसके। ग्रैंड एल्डर बोलती है ये कैसे पॉसिबल है? वो सोच रही होती है कि अकेले टाइम जो ब्लड स्टोन था वो क्रिम्सन रेड था, वो तभी था जब मेरी नाइन्थ ग्रेड की ब्लड लाइन प्योरिटी टेस्ट हुई थी, पर अब जो ब्लड स्टोन है वो क्रिम्सन रेड ही नहीं है, पर पूरी तरह से टूट गया है। इसका मतलब क्या है? Luo Zheng यहीं पे रुकना, मैं आती हूँ। वैसे इस क्रिस्टल्स को इकट्ठा कर रही होती है और वहां से चली जाती है। डायान वहां पे आता है और बोलता है ओ बच्चे मुझे बताओ तुमने किया क्या स्टोन के साथ जो उसे तोड़ दिया तुमने? Luo Zheng बोलता है मुझे भी नहीं पता। फिर पंद्रह मिनट बाद हमें एग्जाइल जेड वॉल का सीन दिखाया जाता है। ग्रैंड एल्डर बोलती है फादर, उसका फादर बोलता है जियो क्या हुआ? ग्रैंड एल्डर बोलती है कि आज डाईवान एक वॉरियर को अपने साथ लाया वेस्टलैंड से। उसने बोला कि उस वॉरियर के पास हमारी रेस का ब्लड है, तो मैंने ब्लड प्योरिटी टेस्ट को एडवांस में प्रिपेयर कर दिया। पर यह अजीब सी बात है कि स्ट्रेंजर के ब्लड प्रोसेस में था, तभी जो स्टोन था वो डीप रेड कलर का हो गया एक तरह से और पूरी तरह से टूट गया। वो इंसान बोलता है क्या तुम मुझे बता रहे हो कि किसी आउटसाइडर के ब्लड ने हमारे स्टोन को तोड़ दिया ब्लड प्योरिटी टेस्ट के दौरान? इसका मतलब उसकी जो ब्लड लाइन प्योरिटी है वो टेंथ ग्रेड से भी ज्यादा है। ग्रैंड एल्डर बोलती है कि टेंथ ग्रेड से भी ज्यादा है, पर फादर तुमने मुझे बोला था कि हमारी जो नाइन ली रेस की ब्लड है वो सिर्फ नाइन ग्रेड्स तक के होते हैं। वो जो होता है इंसान वो बोलता है जो हाईएस्ट ब्लड ग्रेड है नाइन ली मेंबर्स का इस वर्ल्ड में वो सिर्फ नाइन्थ लेवल तक ही है। और जो रीजन है वो ये है कि हमें वहां से भगा दिया गया, मतलब एक तरह से मदरलैंड से भगा दिए गए, ऐसा वैसा कुछ है। वो बोलता है इसीलिए हमारा ब्लड इतना प्योर नहीं है। जो ब्लड स्टोन मैंने तुम्हें दिया था वो इसीलिए दिया था ताकि तुम वॉरियर्स को टेस्ट कर सको जिनका टेंथ ग्रेड तक ब्लड हो, क्योंकि इससे ज्यादा हो ही नहीं सकता यहाँ पे। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि कोई यहाँ पे आएगा और ब्लड स्टोन को तोड़ देगा। मेरे को जल्दी आना पड़ेगा और उस वॉरियर को देखना पड़ेगा। ग्रैंड एल्डर बोलती तुम बाहर आना चाहते हो? वो बोलता हाँ, मैं एग्जाइल्स में से एक हूँ, मेरे को क्योस एंशिएंट गॉड ने कर्स दिया है, मतलब एक तरह से मैं सिर्फ अगर यहाँ पे छुप के रहूँ तो ही सर्वाइव कर सकता हूँ बोन टावर के अंदर। ऐसे छुप के कल्टीवेट करना वो तो मैंने एक्सक्यूज ही किया था। एक्चुअल में बात यह है कि मेरे को बोन टावर में जिंदा रहने के लिए रहना पड़ता है। फिर ऐसे वो जो स्टोन होता है जेड बॉल वो टूटती है और फूवर बाहर आ जाता है। ग्रैंड एल्डर सोच रही होती है कि काफी ज्यादा साल हो गया मैंने फादर का फेस देखा तब से। जब मेरी मदर मर गए थे तब भी फादर ने जेड बॉल को नहीं छोड़ा। अब Luo Zheng ने ब्लड स्टोन को तोड़ा है तो इन्होंने डिसाइड किया कि ये जेड बॉल से बाहर आएंगे। फूवर अपने बेटी की वेल गाल पे हाथ रखता और बोलता मैंने तुम्हें इतने सा साल नहीं देखा, मैं तुम्हारे साइड में नहीं था। ये ऐसी बात नहीं थी कि मैं मतलब जेड बॉल को नहीं छोड़ के जाना चाहता था, पर बात यह है कि हम जो एग्जाइल्स हैं हम सफर कर रहे हैं, उस कर्स से जो कि क्योस एंशिएंट गॉड ने हमारे ऊपर दिया है। हमारा एक अकेला चांस यही है कि हम ऐसे छुप के रहे एक स्पेस में। मैं ये होप कर सकता हूँ कि तुम समझते हो, प्लीज मेरे को उसकी तरफ लेके चलो। ग्रैंड एल्डर बोलती है कि ठीक है। फिर हमें पंद्रह मिनट के बाद का सीन दिखाई देता है। एक मार्शल आर्टिस्ट बोल रहा होता है ब्लड स्टोन टूट गया है, अब ब्लड प्योरिटी कैसे टेस्ट होगी फ्यूचर में। दूसरा बोलता है कि ग्रैंड एल्डर काफी टाइम से चली गई है, वो कर क्या रही है। तभी एक मार्शल आर्टिस्ट बोलता है कि ग्रैंड एल्डर वापस आ गई है। Luo Zheng देख रहा होता है उनकी तरफ और सोच रहा होता है ये जो ओरा है ग्रैंड एल्डर के पीछे जो मैन है उसका वो डिफरेंट है सभी से, यहाँ पे क्या ये एक्साइल हो सकता है। ग्रैंड एल्डर बोलते फादर ये है Luo Zheng वो आउटसाइडर। फुअर बोलता है कि अगर मैं कुछ गलत नहीं बोल रहा हूँ तो तुमने ट्रू मीनिंग ऑफ डाओ को एक्वायर किया है ना, मतलब पाया है, ये स्ट्रेंज है। अगर तुम्हारे पास नाइन ली रेस का ब्लड है तो ये कुछ ज्यादा डिफिकल्ट होता है कि बाकी रेसेस तुम्हें अपने साथ लेके जाती। तुमने ट्रू मीनिंग ऑफ डाओ को कल्टीवेट कहाँ पे किया है, क्या तुम इस वर्ल्ड से हो भी कि नहीं। Luo Zheng बोलता है क्या मैं इस क्वेश्चन का आंसर ना करूँ तो ठीक रहेगा। तो सोच रहा होता है कि इसका दिमाग कुछ ज्यादा तेज है। फुअर बोलता है हाँ श्योर, पर मेरे को तुम्हारे ब्लड प्योरिटी टेस्ट को दोबारा करना पड़ेगा। Luo Zheng बोलता है ठीक है। Luo Zheng अपने हाथ को आगे की तरफ करता है। जो एल्डर होता है वो नॉर्मली अपनी फिंगर से टच करता है और Luo Zheng के ब्लड को ऊपर की तरफ उठाता है। वो अपने ब्लड के साथ उसे गैदर करता है और एक वेल फॉर्मेशन टाइप ओपन होती है। फोर बोलता है क्या? ग्रैंड एल्डर बोलते फादर क्या हुआ? फोर बोलते कि तुम तुम्हारा ब्लड, तुम्हारे पास इंपीरियल ग्रेड ब्लड लाइन कैसे हो सकती है, ये कैसे पॉसिबल है? वो कुछ ज्यादा खुश हो जाता है और बोलता है बिग ब्रदर, ब्रदर बी हुआ चियू, कैस करो मैंने क्या देखा। वो हंस रहा होता है और बोलता है मैं बिलीव नहीं कर सकता मैंने इंपीरियल ग्रेड ब्लड लाइन को फाइंड किया है। बाकी बोल रहे थे क्या, क्या बोल रहे हो तुम, इंपीरियल ग्रेड ब्लड लाइन, क्या तुम सपना देख रहे हो? बाकी बोल रहे होते हैं कि इंपीरियल ग्रेड ब्लड लाइन ये कैसे पॉसिबल है, मेरे को कंफर्म करना पड़ेगा। बाकी बोल रहे होते हैं हाँ हम भी, और जितने भी एग्जाइल्स छुपे हुए होते हैं वो सब बाहर आ रहे होते हैं। Luo Zheng सोच रहा होता है इतने सा एग्जाइल्स अपीयर हो गए एक ही बार में। वहाँ पे ची जिन लाओ भी होता है। जिन लाओ बोलता है फ्यूअर, क्या तुम श्योर हो ये यंग मैन के पास इंपीरियल ग्रेड ब्लड लाइन है हमारे रेस की, या फिर तुमने कुछ गलती की है? फ्यूअर बोलता है कि मैं एब्सोल्युटली राइट हूँ, मैंने अपनी थर्टींथ ग्रेड ब्लड को इसकी ब्लड के साथ कंपेयर किया, इसका जो ब्लड है उसने पूरी तरह से मेरे ब्लड को खा लिया, सिर्फ इंपीरियल ग्रेड ब्लड लाइन ही ऐसा कर सकती है। जिनलाओ बोलता है कि बच्चे तुम्हारे पेरेंट्स कौन है? Luo Zheng बोलता है कि मेरी मदर का नाम लूशु है। जिनलाओ बोलता है क्या लूशु? तब जो ची होता है वो कुछ ज्यादा हैरान हो जाता है। दूसरा बोलता है मेरे हिसाब से तो कोई भी ऐसा पर्सन रॉयल फैमिली में नहीं था या फिर नाइन ले रेस में। चियू क्या तुमने इसको मतलब सुना है इस नाम को कभी? जो ची होता है वो जल्दी से नीचे आता है और नीचे ग्रीट कर रहा होता है। फोर बोलता है ची तुम कर क्या रहे हो? ची बोलता है कि जब मैं एग्जाइल कर दिया गया मतलब निकाल दिया गया वहां से, तो जो रॉयल फैमिली थी उसने एक नई फीमेल बेबी को बर्थ दिया था। उस फीमेल बेबी का नाम लूशु था। वो ग्रैंड चिफ्टन की यंगेस्ट डॉटर है। उनका बर्थ तीन मंथ तक सेलिब्रेट किया गया वहां पे। जो भी लोग होते हैं वहां पे वो ऐसे घुटनों में गिर जाते हैं और Luo Zheng को ग्रीट कर रहे होते हैं। वाह। Luo Zheng बोलता है ये सभी प्लीज खड़े हो जाओ। जिनला बोलता है कि हमारी जो नाइन ली रेस है वो बैटल को हार गई है, ग्रैंड चिफ्टन का ग्रैंड चाइल्ड यहाँ पे कर क्या रहा है इस एग्जाइल वर्ल्ड में। ची बोलता है कि जब मैं एग्जाइल किया गया तो नाइन ली रेस को ज्यादा ही बड़े डेंजर में थी, ऐसा बोला जाता था कि ग्रैंड चिफ्टन होंग एम्परर के साथ फाइट करना चाहते थे जूलाओ में, पर मेरे को पहले एग्जाइल कर दिया गया उससे पहले। मेरे को कुछ भी नहीं पता कि उसके बाद क्या हुआ, इन्फॉर्म करो क्या हुआ है। लुजंग बोलता है कि मैं यहाँ पे एग्जाइल नहीं किया गया हूँ। जिनला बोलता है क्या तुम्हें एग्जाइल नहीं किया गया है, क्या तुम यहाँ पे शिप के थ्रू आए हो क्या, जो कि टोरमेंट बोन टावर के ऊपर है। लुजंग बोलता है हाँ, जो शिप है वो चियू ने खुद बनाई है, मैं मदर वर्ल्ड में पैदा नहीं हुआ हूँ पर शिप के ऊपर पैदा हुआ हूँ। जो मदर वर्ल्ड है उसकी करंट सिचुएशन सिमिलर है जैसे तुम सोच रहे हो। जो नाइन ली रेस है वो डिफीट हो गया है और जो रीजन है वो ये है कि मेरे मतलब ग्रैंडफादर ने शिप इसलिए बनाई थी ताकि जो बचे हुए लोग थे वो वहां से भाग सके। छी बोलते नाइन ली रेस डिफीट हो गई है। फुअर बोलता है कि अगर हमें जुआनियन रेस ने डिफीट कर दिया है तो ग्रैंड चिफ्टन गए तो गए कहाँ पे, 81 demongod कहाँ पे गए, इतने ज्यादा नाइन ली गार्ड्स गए तो गए कहाँ पे। लुजंग बोलता है मुझे भी नहीं पता, मुझे बस यही पता था कि जो शिप थी उसके अंदर नाइन ली रेस की होप थी और उसमें काफी ज्यादा नाइन ली रेस के मेंबर थे। बाद में जुआनियन जो गार्ड थे उन्होंने शिप को भी हंट किया और जितने भी नाइन ली रेस के लोग थे शिप के ऊपर वो सभी मार दिए गए। अब गॉड डोमेन में बाकी रेसेस रहती हैं, नाइन ली रेस में से कोई भी नहीं बचा हुआ है। यही है कंप्लीट नॉलेज जो मुझे पता है। जिनला बोलते हैं जुआनियन गार्ड्स, ये बुरी बात है कि मैंने बाकी काफी ज्यादा जुआनियन गार्ड्स को नहीं मारा, मैंने सिर्फ हंड्रेड जुआनियन गार्ड्स को मारा अपने हाथों से। लुजंग सोच रहा होता है एक पर्सन ने हंड्रेड जुआनियन गार्ड्स को मारा है, किस तरह की स्ट्रेंथ होगी इसके पास। फोर बोलता है कि जो रीजन है कि शिप नीचे गिरना बंद हो गई और उसने अपनी डायरेक्शन चेंज की है वो तुम्हारी वजह से है। लुजंग बोलता है हाँ। फोर बोलता है ब्रदर तुम्हें क्या लगता है? जिनला बोलता है मैं कुछ ज्यादा ओल्ड हूँ, ये सही होगा मेरे लिए अगर मैं अपनी लाइफ को नाइन ली रेस के लिए सेक्रीफाइस कर दूं, पर इस वर्ल्ड में सिर्फ लोग एंटर ही कर सकते हैं, एग्जिट करने का कोई भी तरीका नहीं है, अब हम क्या कर सकते हैं। फोर बोलता है पर हमें नुवा रेस को तो बताना ही पड़ेगा कि शिप को छोड़ दे वो और जाने दे। बाकी बोल रहे थे हाँ तुम सही बोल रहे हो, तो जितनी मर्जी स्ट्रॉन्ग नुवा रेस क्यों ना हो वो ऐसे शिप को अपना नहीं बना सकते हैं। जिनला बोलता है लूजिंग तुम्हारे मन में क्या चल रहा है? लूजिंग बोलता है मेरी मदर के पास कोई भी चॉइस नहीं थी पर उन्होंने मेरे को यहाँ पे पहले भेज दिया। जब मैं पहले इस वर्ल्ड में आया तो मेरे पास एक अकेली थॉट यही थी कि मैं स्ट्रॉन्ग बनना चाहता हूँ और वापस जाऊँ और उन लोगों को मार दूं जिन्होंने मेरी मदर के साथ और फादर के साथ गलत किया है। मैं ऐसे गॉड डोमेन में फाइट नहीं करूंगा पर मदर वर्ल्ड में फाइट करूंगा। जिनला बोलता है कि जैसे कि तुम्हारी ब्लड लाइन है ये डिफिकल्ट नहीं होगा तुम्हारे लिए इस वर्ल्ड में स्ट्रॉन्ग बनना, पर मुझे लगता है ये इम्पॉसिबल है यहाँ से जाने के लिए और उनको मारना अगर तुम यहाँ से जा ही नहीं पाओगे तो। लूजंग बोलता है कि अगर ऐसा हो कि मेरे को रास्ता पता हो यहाँ से जाने का, ये सुन के बाकी सभी हैरान हो जाते हैं कुछ ज्यादा ही। जिनलावा ऐसे बैरियर को क्रिएट कर देता है और बोलता है कि तुम्हारा कहने का क्या मतलब है। लूजंग बोलते क्या तुमने वार्डन रेस के बारे में सुना है? जब मैं पहले इस वर्ल्ड में आया था तो मेरे को दो मेंबर्स मिले थे वार्डन रेस के, उन्होंने मेरे को कर्स चेन को दिखाया और मुझे बोला कि कैसे इस वर्ल्ड को छोड़ के जाना है। एक बोलते कि वार्डन रेस उन्होंने तुमसे बात क्यों की? लूजंग बोलते क्योंकि वार्डन रेस के बीच में लड़ाई चल रही है, उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो एस्केप करना चाहते हैं पर जो दूसरी फैक्शन है वो उन्हें मार देना चाहती है। सिर्फ अब दो ही सिबलिंग्स बचे हुए हैं, बाकी पूरी जो भागना चाहते थे उन्हें मार दिया गया है। जिला बोलता है अच्छा, ये हैरानी की बात नहीं कि इतने ज्यादा सालों में जो वार्डन रेस है वो और ज्यादा यहाँ वह घूमती रहती है। ऐसा लग रहा है कि वो सिबलिंग्स को फाइंड करना चाहती है, उन जो बच्चे हैं वो। अगर ऐसी बात है तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी हमारे लिए यहाँ से भागने के लिए। फिर बोलते Luo Zheng तुम हाँ डिसेंडेंट हो हमारे ग्रैंड चीफ्टन के, तुम हेवंस के सन हो, तुम जैसे आए यहाँ पे और तुम्हें अपॉर्चुनिटी मिल गई। जी बोलता है कि अगर ऐसी बात है तो हम उन सिबलिंग्स को बोन टावर में ले आते हैं, हम वार्डन रेस को उन्हें पहले फाइंड नहीं करने दे सकते। Luo Zheng बोलता है कि वो एक ट्राइब में है जो कि बहुत दूर है एंशिएंट वेस्टलैंड में, तो वो सेफ है अभी के लिए। अगर तुम यहाँ पे ले आओगे उन्हें तो और ज्यादा अटेंशन मिलेगा उन्हें और हार्म पहुंचेगा। जिनला बोलता है हाँ तुम सही बोल रहे हो, अभी भी तीन साल है लाइट ऑफ एडजक्शन को आने के लिए, हमारे पास टाइम है, चलो ज्यादा ऐसे ही रैशली एक्ट नहीं करते और एनिमी को अलर्ट नहीं करते हैं। मैं नोवा रेस से बात करता हूँ और बाकी रेस से बात करता हूँ, पहले जैसा प्लान चल रहा है हम वैसे करते हैं। जी तुम क्लान अफेयर्स को हैंडल करो। तभी एक इंसान वहां पे आ जाता है और बोलता है ग्रैंड एल्डर कुछ स्पेशल एनवॉयज आए हैं जुआनियन रेस के और वो मीटिंग को करना चाहते हैं। ग्रैंड एल्डर बोलती है कि वो स्काई साउथ बोन टावर पे आगे हैं। वो मार्शल आर्टिस्ट बोलता है हाँ वो चैलेंज को डिलीवर करने के लिए आए हैं। ग्रैंड एल्डर बोलती है कि वेट करो, मतलब बाकियों को बोल रही होती है जो जा रहे होते हैं। फुअर बोलती है कि फुअर बोलता है क्या हुआ जी। ग्रैंड एल्डर बोलती है कि जो बैटल होने वाली है स्काई साउथ बोन टावर में वीजिया फेंगलोंग को जुआनन रेस ने मार दिया है, हमारे जीतने के चांसेस कुछ ज्यादा कम है। इस टाइम मैं ये होप करती हूँ कि Luo Zheng हमारे लिए बैटल को फाइट करेगा। सो गाइज एपिसोड नंबर 496 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करो, नहीं फिर भी लाइक कर दो, शेयर करो दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो।